तो आप सभी को पता है कि मैं RPF को लेकर एक सीरीज चला रहा हूँ दोस्तों, उसी से रिलेटेड जो आज वीडियो मैं लेके आया हूँ कटअप से रिलेटेड लेके आया हूँ। मैं RPF constable का कटअप मैं बता चुका था, अब RPF SI के कटअप के बारे में लेके आया हूँ और मैं ये भी बताऊँगा कि ये जो एग्ज़ाम होने वाला है उसकी कटअप कितनी जा, जा सकती है, आप कितने तक प्रिपरेशन करो। देखिए मेल का जो कटअप दे गया था दोस्तों 2018 का, ये 2019 का जो था 77.7 था, एससी का 74.36 था, एसटी का 60.44 था, अनरिजर्व कैटेगरी का 79.38, अब मेल का वहीं फीमेल की बात करिए, फीमेल की थी, मेल आपका 95.53 गया था, ठीक है, इस तरह गया हुआ था। अब देखिए ग्रुप बी जो मैंने मैं दिखाया भी था आपको, मैं दिखा दूंगा फिर से कि ग्रुप ए ग्रुप बी क्या है, मैं दिखा दे रहा हूँ, एक मिनट रुकिए। आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये ग्रुप बी ग्रुप ए और ग्रुप बी क्या कहते हैं, सॉरी बातें बता दो, रुकिएगा बस एक मिनट, मैं एक स्लाइड मैं, मैं डाल दूंगा वीडियो उसके बारे में, मैं कल कल एक वीडियो लेकर आऊँगा, उसमें सारे बातें बता दूंगा करूँगा, ठीक है। मैंने पहले ऐसे डाला हुआ वीडियो, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो, ठीक है। उसमें मैं बताया हूँ कि ग्रुप ए में क्या था, ग्रुप बी में क्या था, ग्रुप सी में क्या था, ग्रुप डी में क्या था, ठीक है। देखिए मैं कटअप आप देख लीजिएगा, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक पे दे दूँगा टेलीग्राम का, वहाँ से भी जाके आप देख सकते हो कटअप को, ठीक है। चलिए देखिए मैं क्या बता रहा हूँ उसको देखिए। मेल का जो कटअप गया हो दोस्तों देख सकते हैं आप 95 हमेशा प्लस गया है दोस्तों, ठीक है। 97 यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी का कटअप यहाँ पे गया हुआ 74, ठीक है, एस आई ग्रुप ई में, ठीक है। 95 आपको लेके आना पड़ेगा। और वहीं फीमेल के बारे में बात करें अनरिजर्व कैटेगरी में तो आपको 85 प्लस था दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे ई में बहुत कम कटअप गई हुई थी, ई को अगर एक्सेप्शनल केस में हटा दिया जाए तो, ठीक है। बाकी सारी जगह कटअप बहुत अच्छे गए हुए थे यहाँ पे। अब बात आता दोस्तों कि अगर आपको प्रिपरेशन करना है एग्जाम का तो कैसे करना है, आप सभी को पता है सिलेबस के बारे में जानकारी, मैं बार बार नई वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको घर बैठे तैयारी करना और अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप सिंपली जो Educazone का एक बुक है दोस्तों RPF SF constable का, ठीक है, इसमें टोटल 20 प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, 5 आपके Solved Papers हैं, 2500 MCQ हैं, ठीक है। चलिए अब RPF का जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों, आपका वो जिस पैटर्न पे एग्ज़ाम होगा उसी को पैटर्न में ध्यान रखते हुए उन्होंने सेट बनाया है दोस्तों, ट्वेंटी, ट्वेंटी सेट इसमें लगाया गया है। देख सकते हो जो आपके आंसर है वो आपके एक्सप्लेनेशन के सहित में है, ठीक है। चलिए अब मैं आगे बात कर लूँ RPF constable के, अगर आपको ई बुक परचेज करना है तो आपको इसमें जो है कॉम्बो ऑफर चल रहा है दोस्तों, स्टडी गाइड भी है, अगर आप गाइड पहले पढ़ लेते हो तो प्रैक्टिस सेट लगाने में आपको कोई भी इशूज़ नहीं होगी, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप ये बुक परचेज करना चाहते हो तो FlipKart, Amazon, स्नैपडील या फिर ये जो Educazone Books का डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक मिलेगा, आप वहाँ से परचेज कर सकते हो, ठीक है। और मैं बात करूँ अगर इसके बारे में कि हाइट वगैरह क्या है, तो मैं कल पूरी वीडियो लेके आऊँगा उसके बारे में। मैं सारी जो है अभी तक मैंने जितनी भी सीरीज चलाया है सारे को समराइज कर दूंगा। आज मेरा जो मेन मकसद था वही था कि मैं कटअप के बारे में आपके सामने दिखा दूं। तो जो मेल का कटअप गया था वो 95 गया हुआ था दोस्तों, जो फीमेल का कटअप गया था वो 85 के अप्रॉक्स गया था, सिर्फ ई को छोड़ के, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। तो मैं विदा लेता हूँ, थैंक यू।